हाई फ्रेंड्स कैसे आप सब ? आई होप सब अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स आज बनाएंगे हरे प्याज के पकोड़े आपने आलू गोभी पालक और पनीर के पकोड़े तो कई वार खाए होंगे लेकिन क्या आपने कभी हरे प्याज के पकोड़े खाए हैं अगर नहीं तो ये रेस्पी जरूर ट्राई करें तो फ्रेंड्स चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हरे प्याज के पकोड़े तो सबसे पहले हर राप्याज लेना है यह मैंने धाइसोग्राम राप्याज लिया है इसको अच्छे से साफ करके धुल लिया फिर इसको हमने काट लिया है अब इसको हम एक बाउल में ट्रांस्पर कर लेते हैं अब एक कब डालेंगे इसमें बेशन धन्या पत्ती और दो ग्रीन चिली फिर इसमें डालेंगे आदा चम्मच जीरा और आदा चम्मच अजवाइन ट्रेश्ट करके डाल देंगे नमक स्वादा नुशार अड़ करेंगे थोड़ी सी हींग बन पिंच डाल देंगे इसमें नमक डाल देंगे और इन सब को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे अब हम थोड़ा थोड़ा इसमें पानी डाल कर मिक्स करेंगे इसको पानी हमें थोड़ा ही डालना है अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपको बेशन कम लगे तो आप और डाल सकते हैं अब डालेंगे हम इसमें रेड चिली पाउडर हल्दी पाउडर हाप टी स्पून इससे पकोड़ों का कलर बहुत अच्छा आएगा अब पानी डाल कर इसको मिक्स कर लेंगे तो हमारा बैटर बनकर तयार है अब कड़ाई रखते हैं गैस पर और इसमें पकोड़ों को डाल देते हैं अब हम इनको डीप फ्राई कर लेंगे गोल्डन होने तक इनको डीप फ्राई करेंगे यह ठंड के मौसम में के लिए एक दम सही रैसिपी है तो फेंड्स एक वार जरू ट्राई करें यह खाने में बहुत ही टेश्टी लगते हैं तो आप इस सामकी चाय के साथ यहां शुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् सुबहे के नास्ते में बना सकते हैं और बनाना बहुत ही आसान है तो देखिए हमारे एक पकोड़े गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं हमें लो टूर मीडियम फ्लेम पर ही कुक करना है जिससे यह अंदर तक कुक हो जाएं तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर देए बेल आइकन को प्रेज करें जिससे आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे तो फ्रेंड्स देखिए पकोड़े हमारे तल चुके हैं अब हम इनको निकाल लेते हैं प्लेट में हमेने टी सूपेपर पर निकालेंग जिससे एक श्रॉयल निकल जाएं अब हम प्रोसेस से हम फिर से पकोड़े मना लेते हैं तो हमारे सारे पकोड़े बन कर तयार हैं अब इनको प्लेट टिंग कर लेते हैं देखिए प्लेट में निकाल ली हैं आप इसे सॉस और ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं देखिए अंदर से तो फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट करें थैंक यू झाल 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 झाल